Hello dear students, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर Developing Success Classes। एंड आज मैं आप लोगों का रीजनिंग फैकल्टी Ankit Garg स्वागत करता हूं आप सभी का इस चैनल पर। एंड साथ ही आप लोगों को बताना चाहूंगा आपके एग्जाम को टारगेट करते हुए, जी हाँ, नंबर सीरीज की क्लास लेकर आ रहे हैं, वो भी प्रीवियस क्वेश्चंस पे बेस्ड, जिसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, जो प्रीवियस ईयर में SSC BANK Exams में हमारे जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको टारगेट करते हुए हम लोग यहाँ पर कुछ आपको सिखाने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं बेटा, आपका SSC का कोई भी एग्जाम हो, SSC, CGL, CHSL, MTS, CPO, GD constable, any exam, या फिर आप रेलवे या फिर पोस्ट ऑफिस या फिर आप पुलिस एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप bank, IBPS clerk, PO, specialist officer या आरआरबी, पीओ क्लर्क एग्जाम्स के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस आपके जनरली पूछे जाते हैं। तो नंबर सीरीज में सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं कि बेटा कोई भी फिक्स पैटर्न नहीं होता। There are lots of method and number series का नेवर एंडिंग प्रोसेस होता है। सीरीज कहीं से भी शुरू हो सकती है, कहीं से भी खत्म हो सकती है। सीरीज की अगर बात करें तो नंबर सीरीज में दो टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। First one, find out the next number और missing number in the given series, and next होता है आपका find out the wrong term in the given series. तो आपको सबसे पहले क्या करना है, क्वेश्चंस को अच्छे से देखना है, उसके पैटर्न को फोकस करना है। आपको देखना है कि वो क्वेश्चन इंक्रीजिंग, अ, मतलब नंबर्स जो है वो बढ़ रहे हैं और डिफरेंस उसमें क्या आ रहा है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेटा आज के पहले क्वेश्चन पर, जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही लिया गया है। आप जब इस सीरीज को देखेंगे तो यहां पर आपको एक सीरीज दिख रही है जहां पर आपको 6, 4, 5, 11, 39 एंड क्वेश्चन मार्क देखने के लिए मिल रहा है। तो सबसे पहले आप एक चीज समझ लीजिएगा डियर स्टूडेंट्स, मैक्सिमम जो क्वेश्चंस होंगे, यानी हम कह सकते हैं 60 टू 70% क्वेश्चंस हमारे डिफरेंस मेथड से निकल सकते हैं। डिफरेंस मेथड, तो हम जब कभी भी पहले क्वेश्चन को देखेंगे तो सबसे पहले हम देखेंगे कि वहां पर जो डिफरेंस बन रहा है वो डिफरेंस क्या बन रहा है, क्या वो एक सीक्वेंस एक पैटर्न में है, अगर है तो वहां से हमें चांसेस है कि हमें सॉल्यूशन मिल जाएगा, और अगर नहीं है तो that means वहां पर कुछ भी मेथड लग सकता है, कुछ डिफरेंट मेथड लग सकता है। तो हमारी दो तीन चीजें बहुत अच्छी होनी चाहिए, हमारे स्क्वायर्स, क्यूब्स हमें बहुत अच्छे से याद होने चाहिए, टेबल्स हमारे अच्छे होने चाहिए, कैलकुलेशंस हमारी बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, यानी जिसमें हम जैसे बॉडमास पढ़ते हैं तो DMAS यानी division, multiplication, addition and subtraction, इस पे हमारी अच्छी कमांड होनी चाहिए। एंड साथ ही सीरीज को हमें समझना आना चाहिए। जैसे कि हम जाते हैं अर्थमेटिक सीरीज हो सकती है, ज्योमेट्रिक सीरीज हो सकती है, डिफरेंस मेथड से हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, डिवीजन मेथड लग सकता है, ठीक है, एडिशन मेथड यहाँ पर लग सकता है, सब्ट्रैक्शन मेथड लग सकता है, एंड साथ ही मल्टीपल मेथड्स लग सकते हैं, यानी मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, बहुत सारे मेथड्स कंबाइंड होकर भी मिलते हैं। जब सीरीज की बात करते हैं तो हमारी स्क्वायर सीरीज, क्यूब सीरीज भी हो सकती है और साथ ही फिबोनाची सीरीज भी हमारी बन सकती है। अब ये फिबोनाची सीरीज जो होती है, ये सीरीज प्रीवियस दो नंबर्स को ऐड कर कर बनाई जाती है। तो चलिए आज के पहले क्वेश्चन पे हम लोग ध्यान देते हैं। डियर, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। अगर आप देखेंगे तो इस क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, अगर आप देखेंगे, एक चीज और समझिएगा, ऐसे क्वेश्चंस को जब आप करते हो तो हम बहुत बार देखते हैं कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होते हैं वो हमें अपकमिंग एग्जाम्स में दिख जाते हैं। तो हमें एटलीस्ट कुछ क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस कर लेना चाहिए ताकि, अ, अगर मान लीजिए क्वेश्चन रिपीट भी ना हो बट पैटर्न रिपीट हो सकता है। तो जैसे कि अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे डियर, तो इस क्वेश्चन में आप देखेंगे कि डिफरेंस क्या जा रहा है। सबसे पहले कोशिश करिए डिफरेंस समझने की कोशिश करिए। हमने देखा यहां से हमारा माइनस टू हो रहा है, यहां से हमारा प्लस वन हो रहा है, यहां से हमारा प्लस सिक्स हो रहा है, बट इसके बाद जो डिफरेंस था वो डिफरेंस हमारा ट्वेंटी एट हो रहा है और हमें किसी भी तरीके से कोई लॉजिक नहीं समझ में आ रहा है। अगर हम इसके बाद भी डिफरेंस निकालते हैं माइनस टू और इसके बीच थ्री का डिफरेंस, फिर हमें फाइव का डिफरेंस, बट यहां पर डिफरेंस मल्टीपल में मिल रहा है यानी ट्वेंटी टू का डिफरेंस। तो यहां कोई सीक्वेंस तो नहीं बना, तो that means यहां पर हमारा डिफरेंस मेथड तो नहीं अप्लाई हो सकता। अब यहां पर मेथड कौन सा अप्लाई हुआ है उसके लिए हमें थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा। तो डियर जब आप ऐसे क्वेश्चंस देखते हैं तो ऐसे क्वेश्चंस में बहुत बार ये मेथड हमारा देखने के लिए मिला है जो मैं अभी आपको समझाने वाला हूं इस क्वेश्चन में। अगर आप पहले क्वेश्चन में देखें तो यहां पर पहले नंबर से दूसरे नंबर पर जब आप आते हैं सिक्स से फोर, तो ये कितने तरीके से बन सकता है। तो सबसे पहले अगर आप कह दें कि मल्टीप्लाई टू कर दें तो ट्वेल्व हो जाएगा, तो यानी मल्टीप्लाई टू तो नहीं लगेगा। तो अभी आपको क्या करना चाहिए, अच्छा देखिए मल्टीप्लाई वन लगेगा, हाँ जी मल्टीप्लाई वन लगा तो सिक्स आ गया, एंड सिक्स के बाद जैसे ही माइनस टू किया तो हमारा रिजल्ट फोर मिला। अच्छा नेक्स्ट नंबर में हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग मल्टीप्लाई वन प्लस वन भी कर सकते हैं, बट वो पैटर्न नहीं बन रहा है। लेकिन अगर आप मल्टीप्लाई टू कर देते तो हमारा एट माइनस थ्री हो जाता, तो रिजल्ट फाइव आ गया। तो अब आप यहां पर एक चीज गौर कीजिएगा, यहां पर पैटर्न भी बना, सीक्वेंस हमें समझ में आ रहा है, मल्टीप्लाई वन मल्टीप्लाई टू, यानी जो मल्टीप्लाई हो रहा है वो वन और टू का हुआ है। और नेक्स्ट हम लोग मान सकते हैं कि क्या मल्टीप्लाई थ्री का होगा। अगर हम मल्टीप्लाई थ्री कर रहे हैं तो रिजल्ट हमारा फिफ्टीन आ जा रहा है। अच्छा देखिए माइनस टू माइनस थ्री, क्या माइनस फोर हो सकता है? अगर हम माइनस फोर कर दें तो यस डेफिनेटली हमें इलेवन मिल गया। तो हमें एक चीज समझ में आ गया, एक पैटर्न एक सीक्वेंस यहां पर बन रहा है, multiply one minus two multiply two minus three multiply three minus four, यानी एक नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है और उससे नेक्स्ट नंबर से क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है या माइनस हो रहा है। इस तरह से आपको सीरीज देखने के लिए मिल जाती है। यहां पर माइनस हुआ है। अब देखिए अब आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई फोर करोगे तो रिजल्ट क्या आ जाएगा, फोर्टी फोर, एंड फोर्टी फोर में क्या देखिए minus two minus three minus four, अब क्या होगा माइनस फाइव, रिजल्ट हो गया थर्टी नाइन। तो हमें क्लियरली पता चल गया कि हमारा नेक्स्ट पैटर्न जो होगा वो होगा मल्टीप्लाई फाइव, मल्टीप्लाई फाइव माइनस सिक्स। तो my dear जब आप थर्टी नाइन देखते हैं और थर्टी नाइन में मल्टीप्लाई विद फाइव करेंगे, नौ पंजे पैंतालीस का पांच, कैरी फोर किया, पांच तीन पंद्रह चार उन्नीस, यानी वन नाइनटी फाइव बनता है। और जब यहां से हम लोग सिक्स माइनस करते हैं तो हमारा रिजल्ट बनता है वन 89। तो dear 189 is the correct answer for this question and वो हमें कहां पर मिल रहा है, ऑप्शन सी में। तो आपने बड़े आसानी से देखा कि हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया एंड ये पैटर्न आप ध्यान कर लीजिए, मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको इस पैटर्न पे देखने के लिए मिलते हैं जब एग्जाम्स में हम लोग क्वेश्चंस को देखते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग आज के सेकंड क्वेश्चन की तरफ। अब आप देखिए सेकंड क्वेश्चन में आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है। 14 नंबर है, 14 के बाद आपको 7 मिल रहा है, 7 के बाद अगेन 7, फिर 7 के बाद अगेन 14 मिला, तो यानी जिस हिसाब से सीरीज घटी है उसी हिसाब से सीरीज बढ़ भी रही है। एंड 14 के बाद जो नंबर मिला वो 56 मिला। तो आप जब देखेंगे तो ये होता है हमारा सेकंड मेथड और ऐसे क्वेश्चंस भी हमारे एग्जाम्स में देखने के लिए मिलते हैं क्योंकि जनरली स्टूडेंट्स यहाँ अप्रोच नहीं कर पाते हैं इस टाइप के क्वेश्चंस को। देखिए पैटर्न अगर समझ में आ गया तो क्वेश्चन कोई भी आए आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। जब आपने यहां पर देखा तो यहां पर देखिए डियर, अगर आप 0.5 का मल्टीप्लाई कर दें तो आपको रिजल्ट 7 मिल जाएगा। नेक्स्ट आप देखिए आप क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई 1 कर दीजिए 1.0, तो आपका जो पैटर्न हो गया क्लियरली आपको समझ में आ गया, यानी पहले जो मल्टीप्लाई हुआ 0.5 का हुआ, नेक्स्ट में हमारा जो मल्टीप्लाई हुआ वो 1.0 का हुआ, यानी जस्ट डबल। अब यहां से 7 से 14 बना तो यानी मल्टीप्लाई आपने कितना किया, 2.0 का आपने मल्टीप्लाई कर दिया। नेक्स्ट आप देखिए आपने क्या किया, मल्टीप्लाई 4.0, तो यहां से आपको एक बात समझ में आ रही होगी, पहले 0.5 का मल्टीप्लाई, फिर डबल किया, 1 का मल्टीप्लाई, फिर डबल किया, 2 का मल्टीप्लाई, फिर डबल किया, 4 का मल्टीप्लाई। तो अभी अगर हम डबल कर दे, क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, मल्टीप्लाई 8 करके जो रिजल्ट आएगा वो हमारा क्वेश्चन मार्क की जगह आ जाएगा। तो my dear 56 multiply with 8, my dear approx 50 के आसपास है, 50 80 यानी 400 से प्लस आंसर आएगा। तो दो ऑप्शंस तो आपके देखते ही बाहर हो गए, तीसरा 800 तो बिल्कुल नहीं हो सकता, यानी आपका जो भी आंसर होगा वो या तो सी होगा या फिर ई होगा। अब यहां पर हम लोग जल्दी आंसर कैसे कर सकते हैं, अगर हमने इतना पता कर लिया तो, यानी हम पूरी कैलकुलेशन ना भी करें आंसर हम लोग कर सकते हैं, वो कैसे? तो डियर अगर आप यहां पर देखेंगे तो इस क्वेश्चन में आठ पंजे चालीस और देखिए आठ छिंग अड़तालीस, सबसे पहले देखिए 48, लास्ट यूनिट डिजिट आपकी क्या बनी, 8 बनी, और जैसे ही 8 बनी हमारा ऑप्शन सी खत्म हो गया, हमारा करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन ई। और पूरा कैलकुलेशन अगर कभी आ जाए कि लास्ट में 2 8 दिख रहे हैं, यानी इसमें भी 8 है, किसी और अदर ऑप्शन में भी 8 है, तो हमें पूरा कैलकुलेशन उस केस में करना पड़ेगा। कर लेते हैं, 56 इंटू एट फोर्टी एट हुआ था आपका, four into, uh, sorry, six into eight, forty eight, तो कैरी कितना किया 4, आठ पंजे चालीस, चार चवालीस, तो हमारा 448 आ गया, यानी ई हमारा एकदम करेक्ट आंसर था।
तो यानी हमने यहाँ पर सेकंड मेथड देखा एंड यहीं पर मैं आपको एक और मेथड बता देता हूँ। कभी-कभी क्वेश्चन में क्या होता है, जैसे यहाँ पर मल्टीप्लाई पहला 0.5 था, अगला मल्टीप्लाई डियर क्या हो जाता है 1.0 हो जाता है, अगला मल्टीप्लाई आपका 1.5 हो जाता है, अगला मल्टीप्लाई आपका 2.0 हो जाता है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आपको देखने के लिए मिल सकते हैं जिसमें ये वाला पैटर्न आपका अप्लाई हुआ। तो जब भी क्वेश्चंस को कीजिएगा ध्यान से कीजिएगा, और ऐसा एक क्वेश्चन हमें जनरली देखने के लिए एग्जाम्स में मिल जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री पे फोकस करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले सीरीज में जो आपको दिया है टू दिया है, टू के बाद थ्री दिया है, थ्री के बाद सेवन दिया, then sixteen दिया, सिक्सटीन के बाद आपका thirty two and question mark and option है fifty seven, fifty nine, fifty six, sixty and seventy five. जब आप इस क्वेश्चन को देखोगे तो इस क्वेश्चन में सबसे पहले देखो आपका जो डिफरेंस है वो आपका कितना है वन, अगला डिफरेंस कितना है आपका फोर, अगला डिफरेंस डियर आपका कितना है नाइन और नेक्स्ट डिफरेंस है आपका सिक्सटीन। अब यहाँ पर जो डिफरेंस सीरीज निकल के आई वो डिफरेंस सीरीज आपकी स्क्वायर सीरीज बन रही है। देखिए ये वन का स्क्वायर है, ये टू का स्क्वायर है, ये थ्री का स्क्वायर है, ये फोर का स्क्वायर है, ये ये टू का स्क्वायर था, ये वन का स्क्वायर था। तो my dear ये हमारा क्या हो जाएगा, यानी नेक्स्ट अगर आप देखेंगे तो आपका फाइव का स्क्वायर हो जाएगा, ऐड करिए ट्वेंटी फाइव। अगर आप थर्टी टू में ट्वेंटी फाइव को ऐड करेंगे तो रिजल्ट कितना आएगा फिफ्टी सेवन। तो ये सबसे आसान सीरीज थी और देखते ही हम लोगों ने यहाँ पर आंसर पता कर लिया कि यहाँ पर जो करेक्ट आंसर बनेगा that is fifty seven. Fifty seven is the correct answer. चलिए बढ़ते हैं और एक मेथड की तरफ जिसमें हमारा कुछ अलग टाइप का लॉजिक शायद लगा हो या कुछ अलग पैटर्न लगा हो, थोड़ा सा हमें सोचना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप सीरीज देखिए, यहाँ पर दिख रही है आपको eight, fourteen, twenty four, thirty eight, fifty six and question mark. अगर मैं दिमाग लगाता हूं तो मैं एक चीज ये समझ सकता हूं कि हो सकता है यहां पर multiply two, eight multiply two sixteen minus two लगाओ, ठीक है। यहां पर मल्टीप्लाई टू माइनस फोर यानी चौदह दूनी अट्ठाईस माइनस चार, बिल्कुल सही है। अब देखिए यहाँ पर जैसे हमने किया मल्टीप्लाई टू, चौबीस दूनी अड़तालीस, फोर्टी एट माइनस टेन हो गया। तो यानी जब माइनस टेन हुआ तो मुझे कोई सीक्वेंस नहीं समझ में आया। अच्छा एक बार फिर से देख ले, अगर हम थर्टी एट मल्टीप्लाई टू कर दें तो रिजल्ट कितना हो जाएगा सेवेंटी सिक्स, क्योंकि थर्टी एट मल्टीप्लाई टू तो देखिए आठ दूनी सोलह का छह हासिल एक, तीन दूनी छह और एक सात, सेवेंटी सिक्स हो गया। और सेवेंटी सिक्स यानी मल्टीप्लाई टू माइनस ट्वेंटी हो गया। तो क्या यहाँ कोई सीक्वेंस मिला? अगर आप देखिए कि चलिए मल्टीप्लाई टू हो रहा है but minus two, minus four, minus ten, minus twenty, यानी अगर आप देखिए यहाँ से यहाँ दो का डिफरेंस, यहाँ छह का डिफरेंस, यहाँ दस का डिफरेंस। अगर आप इस तरीके से देखते हैं तो इस तरीके से हम देखते हैं तो इसका जो मल्टीप्लाई टू आप करोगे, मल्टीप्लाई टू करने के बाद वन वन छप्पन एक सौ बारह हो गया। और 112 में आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप ये सीक्वेंस अप्लाई करते हैं माइनस टू माइनस फोर, तो यहाँ से यहाँ डिफरेंस जो था वो दो का था, यहाँ से यहाँ जो डिफरेंस था वो सिक्स का था, यहाँ से यहाँ डिफरेंस जो था वो टेन का था, यानी फोर फोर का डिफरेंस। तो यहाँ से जो नेक्स्ट डिफरेंस बनेगा that will be, अगर आप देखिए डिफरेंस हमारा फोर्टीन का हो जाएगा। क्यों? क्योंकि टू यहाँ से फोर का डिफरेंस, यहाँ से भी फोर का डिफरेंस, अगेन हमारा फोर का डिफरेंस हुआ, और फोर का डिफरेंस हुआ फोर्टीन, यानी फोर्टीन और ऐड कर दीजिए तो हमारा माइनस थर्टी फोर होना चाहिए। तो अगर हम one one two minus thirty four देखते हैं तो डियर यहाँ से कैरी किया बारह, बारह में से चार गए आठ, अच्छा यहाँ कितना बना दस, दस में से सात, तीन गए तो हमारा कितना बचा सात, यानी हमारा सेवेंटी एट आ गया। तो आपने देखा कि हमारा 78 आ गया, 78 हमारा ऑप्शंस में है, तो that means हमारा ये लॉजिक क्या हो गया, बिल्कुल सही हो गया। अच्छा, इसका एक और यूनिक मेथड है, एक मेथड तो मैंने आपको ये बता दिया। अब बहुत बार क्या होगा कि सीरीज में एक ही क्वेश्चन में दो या तीन मेथड लग जाते हैं और आंसर एक ही आता है। तो चलिए हम लोग जल्दी से वो सेकंड मेथड भी देख लेते हैं। मैं इसको पूरा क्लीन कर देता हूं, क्लीन ऑल। तो मैंने यहां पर इसको क्लीन किया और जो दूसरा मेथड था डियर, वो भी बड़ा आसान मेथड था। अगर आप सबसे पहले देखिए यहाँ डिफरेंस हमारा कितने का है, सिक्स का। अगेन डिफरेंस देखिए हमारा कितने का है, टेन का। अगेन डिफरेंस देखिए हमारा कितने का है, फोर्टीन का। नेक्स्ट डिफरेंस जैसे ही हम लोग आए तो हमारा दिखा एटीन का, और नेक्स्ट डिफरेंस हमें पता करना था। तो मैंने जब यहां पर चेक किया तो मुझे फोर का डिफरेंस दिखा, फिर मुझे फोर का डिफरेंस दिखा, अगेन मुझे फोर का डिफरेंस दिख रहा, और अगेन मैं फोर का डिफरेंस लगाऊंगा तो यहाँ ट्वेंटी टू आ जाएगा, और ट्वेंटी टू फिफ्टी सिक्स में ऐड होगा तो हमारा रिजल्ट अगेन क्या आ जाएगा, सेवेंटी एट। तो देखिए दोनों मेथड हमने लगाए, एक था कैलकुलेटिव मेथड जिसमें हमें थोड़ा ज्यादा अप्रोच करना पड़ा, एंड सेकंड मेथड था हमारा ये वाला मेथड जिसमें हमने सिर्फ और सिर्फ डिफरेंस अप्लाई करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। तो हमारा जो करेक्ट आंसर बना अगेन 78 बन गया, यानी option D, D is the correct answer. तो ऑसम क्वेश्चन था, ऑसम मेथड हम लोगों ने अप्लाई किया। चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव। अब जब क्वेश्चन नंबर फाइव आप देख रहे हैं, इस बार है five, seven, thirteen, twenty five, forty five and question mark. तो एक कांस्टेंट डिफरेंस हमें दिख रहा है। तो चलिए जल्दी से हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले काम करते हैं डिफरेंस निकालते हैं, that is two, that is six, six के बाद देखिए जब तेरह से हम लोग पच्चीस पर आ रहे हैं तो my dear आपको सबसे पहले ये देखना है कि डिफरेंस कितने का है। तो यहाँ पर डिफरेंस हमारा गया बारह का, और बारह के बाद हमारा डिफरेंस गया बीस का, और नेक्स्ट डिफरेंस हम लोग नहीं जानते। बट बाकी फिर से जब डिफरेंस निकाला, यानी डिफरेंस का जब डिफरेंस निकाला तो रिजल्ट आया फोर, अगेन जब डिफरेंस निकाला तो रिजल्ट आया सिक्स, सिक्स के बाद अगेन डिफरेंस जो निकाला वो हमारा आया एट, फोर सिक्स एट, यानी टू टू का डिफरेंस। तो अगला क्या होना चाहिए था हमारा टेन, अगर टेन डिफरेंस होता तो रिजल्ट होता थर्टी, और थर्टी को अगर हम फोर्टी फाइव में ऐड करें तो रिजल्ट हमारा आ गया सेवेंटी फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा बेहद आसान था।
एंड जो प्रीवियस क्वेश्चन था वो दो मेथड से हम लोगों ने सॉल्व किया था। तो बहुत बार ना देखिए आप मेथड ना लगाइए, बहुत बार डिफरेंस से हमें आंसर देखने के लिए मिल जाता है। तो हमें क्वेश्चन को अप्रोच करना है, क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, लॉजिकली समझना है। एंड हमने अगर थोड़ा भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस कर ली तो हमें ये पता चल जाता है कि ये मेथड लगा है, ये इस तरीके से सॉल्व हुआ है क्वेश्चन। और जब हम लोग वो मेथड अप्लाई कर लेंगे तो क्वेश्चन अब कहीं से भी पूछा जाए हम लॉजिक तो लगा लेंगे। चलिए बढ़ते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। अब मैं चाहता हूं सिक्स एक बार डियर स्टूडेंट्स आप लोग अटेम्प्ट करो एंड क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखो। सिक्स क्वेश्चन भी बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, आपको दिख रहा है फोर, सिक्सटीन, ट्वेंटी सिक्स, फिर उसके बाद थर्टी फोर, फोर्टी। तो देखिए सबसे पहले लॉजिक क्या लगा है, डिफरेंस निकाल लेते हैं। जी हाँ बिल्कुल, डिफरेंस से क्वेश्चन आसान हो जाता है। तो जब आपने डिफरेंस देखा तो डिफरेंस हमारा कितना आया, ट्वेल्व का डिफरेंस आया। अगेन डिफरेंस देखा तो हमारा कितना आया, टेन का डिफरेंस आया। अच्छा एक चीज देखिए, ये प्लस हो रहा है, अगेन टेन भी प्लस हुआ है। अच्छा अब देखिए जो डिफरेंस आया वो कितना आया, एट का डिफरेंस आया, यानी डिफरेंस हमारा घटता जा रहा है। अगेन जो डिफरेंस आया वो हमारा सिक्स का आया। तो देखिए बारह, बारह के बाद दस, दस के बाद आठ, आठ के बाद छह, तो अगला डिफरेंस कितना हो जाएगा, प्लस फोर, यानी क्वेश्चन मार्क की जगह जो रिजल्ट हमें मिलेगा that will be forty four. So the correct answer is option E, E is the correct answer. तो क्वेश्चन नो डाउट आसान है, थोड़े से ट्रिकी है, थोड़ा सा ध्यान देने वाले क्वेश्चन है, और मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखें, बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और ये क्वेश्चन तो आसान था। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन। अब ये क्वेश्चन जो है ये वाकई लाजवाब क्वेश्चन है। इस, इन क्वेश्चंस में अगर आप देखोगे डियर, और पर्टिकुलर इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो ये क्वेश्चन जबरदस्त क्वेश्चन क्यों है, क्योंकि आ, सबसे पहले स्टूडेंट्स के साथ क्या होता है कि वो क्वेश्चंस की जो डिजिट्स होती है ना वो उनको देख के कंफ्यूज हो जाता है। वो कहता है सर बहुत बड़ा क्वेश्चन था, क्वेश्चन बड़ा नहीं है, डिजिट्स बड़ी है, ट्रिपल डिजिट्स में हमारा क्वेश्चन आ गया है और हमें थोड़ा सा सोचना पड़ रहा है। तो आप एक चीज नोटिस करेंगे कि आठ सौ पच्चीस, पांच सौ बयासी, पांच सौ एक, चार सौ चौहत्तर एंड चार सौ पैंसठ आपको यहां पर दिया हुआ है। तो आप कुछ मत करिए ना, आप उल्टा देख लीजिए क्वेश्चन को। जब क्वेश्चन आप उल्टा देख रहे हैं तो यहां से यहां आप देखिए कितना डिफरेंस आ रहा है, नाइन का डिफरेंस आया। यहां से यहां देखिए कितना डिफरेंस आया, आपका ट्वेंटी सेवन का डिफरेंस आया। अच्छा अब देखिए अगला क्या हुआ, अगर आप यहां से यहां देख रहे हैं तो आपका कितना आया, इक्यावन का डिफरेंस आया। तो मैंने एक चीज नोटिस की थी, मैंने एक चीज ये नोटिस की डियर, जब आप यहां से उल्टा गए यानी राइट साइड से जब आपने सीरीज देखी तो ये मल्टीप्लाई थ्री जा रहा है, और अगर आप लेफ्ट से देखोगे तो डिवीजन थ्री जा रहा है, यानी जब आप उल्टा चलेंगे तो आपका डिवीजन थ्री का मेथड है।
फिर से देखिए, जब आप इधर से चले गए तो मल्टीप्लाई थ्री का लॉजिक है, तो क्या नेक्स्ट भी मल्टीप्लाई थ्री का डिफरेंस आएगा? तो my dear जब आप इन दो का डिफरेंस निकालते हैं तो देखिए डिफरेंस निकाल लेते हैं हम लोग, आठ सौ पच्चीस और आठ सौ पच्चीस में से पांच सौ बयासी को माइनस करते हैं, फाइव एट्टी टू। जब आपने माइनस किया तो लास्ट डिजिट आपकी थ्री आई, टू है, कैरी किया तो ट्वेल्व हो गया, रिजल्ट आ गया फोर। अब यहां बचा सेवन, सेवन में से फाइव गए, कितना बचा टू, यानी टू फोर्टी थ्री हमारा आया। तो अब देखिए टू फोर्टी थ्री क्या था, टू फोर्टी थ्री अगेन एट्टी one में अगर हम मल्टीप्लाई थ्री कर दें तो टू फोर्टी थ्री ही आता। तो यानी हम कह सकते हैं divided by three, divided by three, divided by three. तो अगला जो यहाँ डिफरेंस होता वो भी डिवाइडेड बाय थ्री ही होता, डिवाइडेड बाय थ्री होता, क्योंकि राइट से डिवाइडेड बाय थ्री और लेफ्ट से मल्टीप्लाई थ्री। तो आपका थ्री से डिवाइड करके रिजल्ट आ गया थ्री, यानी फोर सिक्सटी फाइव में आप माइनस थ्री कर दीजिए, रिजल्ट आ जाएगा four sixty two. Four sixty two question mark की जगह हमारा आएगा, और फोर सिक्सटी टू हमें कहां मिला, ऑप्शन डी में। तो क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था डियर, दोनों मेथड अप्लाई हो सकते थे। मैंने एक तरफ आपको बताया डिविजिबिलिटी मेथड जो कि लेफ्ट टू राइट है, और एक मैंने आपको बताया मल्टीप्लिकेशन मेथड जो कि राइट टू लेफ्ट है। तो हमें क्वेश्चन को अप्रोच करने का तरीका तभी अच्छे से समझ में आएगा जब हम क्वेश्चंस को ध्यान से देखेंगे, एंड क्वेश्चन को ध्यान से देखना पड़ेगा। चलिए अभी बिना देरी किए हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। जैसे हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर एट की तरफ रुख किया तो आप एक चीज देखिए, एट से आपका गया ट्वेल्व, ट्वेल्व से आपका गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर से आप जा रहे हैं सिक्सटी, एंड सिक्सटी के बाद गए आप वन एट्टी। तो अप्रॉक्स मैं देख रहा हूं टू टाइम्स थ्री टाइम्स तक हम लोग जाते जा रहे हैं, क्योंकि एट से ट्वेल्व ऑलमोस्ट, अ, डेढ़ गुना हो गया, ट्वेल्व से ट्वेंटी फोर लगभग टू टाइम्स हो गया, फिर ट्वेंटी फोर से सिक्सटी ऑलमोस्ट टू पॉइंट फाइव के आसपास, टू पॉइंट सेवन के आसपास जो भी होगा, फिर ये थ्री टाइम्स हो गया। तो बस हमें लॉजिक मिल गया। जब आपने पहला क्वेश्चन देखा, पहला नंबर देखा, तो आपने क्या देखा कि आपने मल्टीप्लाई वन पॉइंट फाइव कर दीजिए तो रिजल्ट ट्वेल्व आ जाता है, एंड नेक्स्ट मल्टीप्लाई टू। एंड आप लोगों को याद होगा डियर, मैंने आपको स्टार्टिंग में सेकंड क्वेश्चन में इस टाइप का एक मेथड बताया था, जहां पर हमारा मल्टीप्लाई वन मल्टीप्लाई टू पॉइंट फाइव से शुरुआत हुई थी, फिर वन फिर टू फिर फोर हो गया था, फिर एट हमने मल्टीप्लाई करके आंसर निकाला था। मैं रिकॉल कर पा रहा हूँ। सेम वैसे ही क्वेश्चन है, वहां पर मैंने आपको ये मेथड भी बताया था। तो अब ये आपका क्या है, देखिए नेक्स्ट आपका क्या है, मल्टीप्लाई टू पॉइंट फाइव, two point five से मल्टीप्लाई हुआ है और रिजल्ट आपका आ गया सिक्सटी। नेक्स्ट आप देखिए क्या हो गया, मल्टीप्लाई थ्री हो गया, और अगला जो होगा हमारा मल्टीप्लाई थ्री पॉइंट फाइव। तो सबसे आसान होता है कि हम वन एट्टी में पहले मल्टीप्लाई थ्री कर देते हैं। वन एट्टी में किसका मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री का, तो अट्ठारह तिया चौवन, यानी 540 तो हमारा आएगा ही आएगा। और फिर 180 में हम लोग क्या करते हैं, 0.5 का मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारे लिए आसान है, that will be 90। तो हमारा जो आंसर बना वो 630 बना, 630 यानी क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, 630। एंड क्या 630 हमारे ऑप्शंस में है? Yes, option C is the correct answer. तो हमें एक चीज और आनी चाहिए, हमें कैलकुलेशन को आसान कैसे बनाना है ये हमें आना चाहिए। हमने 3.5 की मल्टीप्लाई नहीं की, कंफ्यूज हो जाते हैं, प्रॉब्लम हो जाती है स्टूडेंट्स। तो हमें क्या करना है, हमें बस इतना समझना है कि क्वेश्चन में कहा क्या है और किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, हमें इन चीजों पे ध्यान देना होगा। तो आपने क्या किया, आपने सिंपल कर दिया कैलकुलेशन को, वो भी इस तरीके से, तो आपने दोनों नंबर्स को अलग-अलग कर लिया एंड कैलकुलेशन आपके लिए आसान हो गई। क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ रुख करते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 में आप देखिए, आपको दिख रहा है 3, 3 के बाद 4, 4 के बाद 10, 10 के बाद आपका 33, 33 के बाद 136। मुझे शुरू के 4 नंबर में ही लॉजिक समझ में आ गया। नंबर सीरीज की वैसे भी एक खासियत है, अगर लॉजिक आया तो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में समझ में आ जाएगा, नहीं आया तो सोचने के लिए बहुत कुछ है, हम घंटों ही सोचते रह जाएं, हमारे आंसर नहीं मिलेंगे। और एक चीज अब मैं आपको सजेशन दूंगा, अगर आपका टाइम बहुत ज्यादा वेस्ट हो रहा है तो ऐसे क्वेश्चंस को आप छोड़कर भी आगे बढ़ सकते हो और लास्ट में जब टाइम बचे तो इन क्वेश्चंस को तब सॉल्व कीजिए। और रीजनिंग में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो ऐसे होते हैं जो लॉजिकल बेस्ड होते हैं और वो स्टूडेंट्स को इसलिए दिए जाते हैं ताकि वो फंसे। तो my dear, फंसना नहीं है। एग्जाम अच्छे से करने के लिए सबसे पहला रूल यही है कि हमें यह पता होना चाहिए कौन सा क्वेश्चन हमें पहले अटेम्प्ट करना है, कौ-, कौन सा क्वेश्चन हमें बाद में अटेम्प्ट करना है। तो ये जैसे क्वेश्चन की बात कर रहा हूं मैं, तो मुझे यहां पर एक चीज क्लियरली दिखाई दी, मल्टीप्लाई 1 प्लस 1, और मैंने जब नेक्स्ट देखा ये मल्टीप्लाई 2 8 हो गया प्लस 2 हो गया। अगेन मुझे वही लॉजिक आगे भी मिल गया, मल्टीप्लाई 3 प्लस 3, तो मुझे समझ में आ गया कि मुझे लॉजिक तो मिल गया, मल्टीप्लाई 4 प्लस 4। अब एक काम करते हैं, हम लोग इसको चेक कर लेते हैं, मल्टीप्लाई 4 प्लस 4 था या नहीं था। मल्टीप्लाई 4 किया हमने, चार तिया बारह का दो हासिल एक, चार तिया बारह और एक तेरह, एक सौ बत्तीस प्लस चार छत्तीस, बिल्कुल था। तो अब हमारा क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई 5, 136 में मल्टीप्लाई 5 कर दीजिए, तो छह पंचे तीस की जीरो हासिल तीन, पांच तिया पंद्रह तीन अट्ठारह का आठ हासिल एक, पांच और एक पांच और एक छह, प्लस फाइव, प्लस फाइव भी हमें करना था, मल्टीप्लाई 5 प्लस 5, और जैसे ही हम लोगों ने मल्टीप्लाई 5 प्लस 5 किया तो हमारा रिजल्ट आ गया 685, और 685 हमारा था ऑप्शन बी। तो देखिए क्वेश्चन टफ नहीं था, क्वेश्चन बेहद आसान था, बट जब डिजिट इतनी बड़ी आ जाती है ना, पहले हमें दिखता है कि सीरीज जो है वो सिंगल डिजिट से डबल डिजिट में गई है, बट यहाँ अप्रोच करने में बच्चा पहले ही देखते ही कंफ्यूज हो जाता है, 33 से 136 इतना ज्यादा कैसे हो गया, एंड वो सॉल्व नहीं करता, अटेम्प्ट नहीं करता। तो आपको अटेम्प्ट करना है। और आप देखिए कि ये जितने भी क्वेश्चंस मैंने अभी तक कराए हैं, ऑलमोस्ट 3-4 मेथड्स हैं जिसपे बेस्ड क्वेश्चंस हैं।
तो आपको बेटा इन चीजों का थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए, थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। अब जैसे इस सीरीज को देखिए, बड़ी अटपटी सी सीरीज दिख रही है, 16, 17, 13, 22, 6, फिर क्वेश्चन मार्क, यानी कुछ घट रहा है कुछ बढ़ रहा है। तो ये किस तरह से हो रहा है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले इसका डिफरेंस निकाल के देखते हैं। जब आपने डिफरेंस निकाला होगा तो आपको डिफरेंस आया 1, ये आपका प्लस हुआ। अच्छा अब देखिए डिफरेंस आपका कितना है, 4 है, वो भी आपका माइनस हो रहा है। अच्छा डिफरेंस देखिए आपका कितना है, 9 है, वो आपका प्लस हुआ। और डिफरेंस आपने देखा तो आपका कितना है, 16 है, इस बार माइनस हुआ। तो कुछ समझ में आया? मुझे तो समझ में आ गया था। मैंने जब देखा तो ये 1 का स्क्वायर है, ये 2 का स्क्वायर है, ये 3 का स्क्वायर है, ये 4 का स्क्वायर है। अब जो होगा वो 5 का स्क्वायर होगा और सीरीज में एक बार प्लस एक बार minus, plus minus plus minus, अब क्या होगा, प्लस होगा। और जैसे मैं प्लस 25 करूँगा, 25 6 हमारा कितना हो गया, 31, यानी क्वेश्चन मार्क की जगह हमारा जो रिजल्ट आया that is 31, यानी option A is the correct answer. Confuse तो हो गए थे बच्चे जब एग्जाम में ये क्वेश्चन उन्हें देखने के लिए मिला था। रीजन क्या था कि सीरीज देखते ही उन्होंने इसको अटेम्प्ट नहीं किया और बहुत सारे बच्चों ने अटेम्प्ट नहीं किया। तो हमें ऐसी गलती नहीं करनी है। अटपटी सीरीज बहुत बार बेहद आसान सीरीज होती है और हम इजीली ऐसे क्वेश्चंस को अप्रोच कर सकते हैं। बेटा हमें बस थोड़ा सा ध्यान देना है, थोड़ा सा, ज्यादा ध्यान नहीं देना। अगर हमने थोड़ा भी ध्यान दिया तो हम ऐसे क्वेश्चन को कर ले जाएँगे। तो चलिए बिना देरी के हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। अब क्वेश्चन नंबर 11 में आप देखिए 3, 3 के बाद 10, 10 के बाद 22, 39, 61। सबसे पहला काम डिफरेंस 7, डिफरेंस 12, डिफरेंस 1 एंड 7 का डिफरेंस 17 का डिफरेंस, एंड डिफरेंस यहाँ पर कितना है अगर आप देखोगे तो डिफरेंस है आपका 22। मुझे क्लियर डिफरेंस दिख रहा है 5 का डिफरेंस, यानी डिफरेंस का जो डिफरेंस है वो 5, कांस्टेंट 5 चल रहा है। तो अगर मैं यहाँ पर भी 5 कर दूँ तो रिजल्ट मुझे क्या मिलेगा डियर, 27, क्योंकि 22 प्लस 5 27, और 61 और 27 को ऐड कर दीजिए तो बना 88। क्या 88 हमारा ऑप्शंस में है? जी हाँ, हमारा पहला ही ऑप्शन हमारा 88 था। तो देखिए कितना आसान क्वेश्चन था और झट से हो गया। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग एक और क्वेश्चन की तरफ एंड क्वेश्चन नंबर 12 को हम लोग देखते हैं। तो मैंने आपसे क्या बोला कि सबसे पहले कोशिश कीजिए कि हम किसी भी सीरीज को देख रहे हो तो हमें उस सीरीज में ये पता पड़ जाए कि वो डिफरेंस क्या आ रहा है। अगर हमने सबसे पहले डिफरेंस पता कर लिया तो सीरीज हमारे लिए आसान हो जाएगी। तो my dear यहाँ पर हमारा 5 हो गया। चलिए 5 का डिफरेंस आया। अब डिफरेंस आपको कितना दिख रहा है? आपको क्लियरली दिख रहा है 7 का डिफरेंस। नेक्स्ट डिफरेंस आपको कितना दिख रहा है? 11 का डिफरेंस दिख रहा है। अच्छा नेक्स्ट डिफरेंस हमें कितना दिख रहा है? तो नेक्स्ट डिफरेंस हमें दिख रहा है 13 का डिफरेंस, और नेक्स्ट डिफरेंस हमारा क्या हो जाएगा?
अगर आप देखिए फाइव का डिफरेंस, फिर सेवन का डिफरेंस, फिर आपको दिख रहा है इलेवन का डिफरेंस, फिर आपको दिख रहा है थर्टीन का डिफरेंस, तो कहीं ना कहीं प्राइम नंबर सीरीज नहीं दिख रही। पाँच सात ग्यारह तेरह, क्योंकि नौ तो था नहीं बीच में, और तेरह के बाद क्या आ जाएगा, सत्रह का डिफरेंस आ जाएगा और सीरीज बढ़ रही है। तो देखिए क्या फोर्टी फाइव प्लस सेवनटीन हमारा कुछ है, पाँच सात बारह का दो हासिल एक, रिजल्ट इज सिक्सटी टू। क्या सिक्सटी टू हमारा ऑप्शन में है? तो एक मेथड तो हमारा यहाँ पर ये लग गया। एंड यहाँ पर एक मेथड बच्चों ने और लगाया था, वो मेथड था कि सर टू का डिफरेंस, ऑल्टरनेट फोर का डिफरेंस, ऑल्टरनेट टू का डिफरेंस, ऑल्टरनेट फोर का डिफरेंस, यानी उन्होंने डिफरेंस का डिफरेंस निकाल के सीरीज फाइंड आउट कर लिया। तो ये बात भी बिल्कुल सही है कि इस क्वेश्चन को ऐसे भी किया जा सकता था। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। डियर, हमें जैसे ही ये पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव ये मिला तो हमें सीरीज तो अपने आप एक बार में क्लियर हो गई देखते ही। कुछ नहीं, हमें क्लियरली दिख रहा है कि यहाँ पर जो सीरीज है वो मल्टीप्लाई जीरो पॉइंट फाइव है, फिर देखिए ये मल्टीप्लाई वन है, यहां पर कितना दिख रहा है, मल्टीप्लाई वन पॉइंट फाइव दिख रहा है, ये क्या दिख रहा है, मल्टीप्लाई टू दिख रहा है। अब ये यहां से मल्टीप्लाई टू है और ये यहां इसका आधा है, ठीक है, पॉइंट फाइव। अच्छा, अब हम यहां पर क्या करेंगे, मैं इसलिए बोल रहा हूं कि इसकी हेल्प हमें मिलेगी, इसकी हेल्प से हम लोग आगे सॉल्व कर पाएंगे। अब हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई टू पॉइंट फाइव। तो हमारा ज्यादा अच्छा है कि हम लोग फोर पॉइंट फाइव में डियर सबसे पहले क्या करें, मल्टीप्लाई टू कर ले, रिजल्ट क्या आएगा, नाइन आएगा। और अगर हम फोर पॉइंट फाइव में मल्टीप्लाई पॉइंट फाइव करते तो पॉइंट फाइव करने के बाद रिजल्ट कितना आता, टू पॉइंट टू फाइव। तो आप लिख दीजिए टू पॉइंट टू फाइव, और जब टू पॉइंट टू फाइव लिखा तो आपका क्या है, इलेवन पॉइंट टू फाइव हमारा करेक्ट आंसर आ गया। और इलेवन पॉइंट टू फाइव हमें कहां मिल रहा है, ऑप्शन बी में। B is the correct answer. Next question, question number thirteen के बाद आता है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। फोर्टीन क्वेश्चन क्या है, two four eleven thirty seven one fifty three and question mark. हमें यहां से क्लियरली दिख रहा है कि अप्रॉक्स फाइव टाइम्स के आसपास जा रहा है, अप्रॉक्स थ्री फोर टाइम्स के आसपास जा रहा है। हम कह सकते हैं तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, फोर टाइम्स फाइव टाइम्स के आसपास है। हमें क्लियरली दिख रहा है ये कितना जा रहा है, टू से टू, टू से फोर गया, तो हम कह सकते हैं टू टाइम्स गया, ये लगभग थ्री टाइम्स के आसपास गया। तो लॉजिक क्या लग सकता है? तो डियर जब आपने देखा तो आप यहां पर देखिए, आप देखिए मल्टीप्लाई वन प्लस टू भी कह सकते हैं, अच्छा देखिए मल्टीप्लाई टू प्लस थ्री हो रहा है, क्लियरली दिखा। अब आप देखिए मल्टीप्लाई थ्री, थर्टी थ्री हो गया, प्लस फोर हो गया, यानी एक नंबर से मल्टीप्लाई और नेक्स्ट नंबर से आपका एडिशन हो गया। अब देखिए multiply four plus five, multiply four plus five, तो चेक कर लेते हैं। थर्टी सेवन में मल्टीप्लाई फोर किया हमारा तो कितना आएगा, सात चौक अट्ठाईस का आठ हासिल दो, चार तीन बारह और दो चौदह, यानी one forty eight plus five, one fifty three बन रहा था। अब आप देखिए वन फिफ्टी थ्री में आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई विद फाइव करना है एंड प्लस सिक्स करना है, जो भी रिजल्ट आएगा उसमें प्लस सिक्स कर देना है। मल्टीप्लाई विद फाइव करेंगे तो पांच तीन पंद्रह का पांच हासिल एक, पांच पंजे पच्चीस और एक छब्बीस का छह हासिल दो, पांच और एक पांच सात, सात सौ पैंसठ आ गया। और सात सौ पैंसठ में कितना ऐड करना है, सिक्स ऐड करना है, तो यानी आपका जो रिजल्ट बना वो बना सेवन सेवन वन। और सेवन सेवन वन हमें कहाँ देखने के लिए मिला डियर, ऑप्शन वन में। तो कुल मिला के एक चीज और याद रखिएगा, अगर आपकी कैलकुलेशन स्ट्रांग नहीं है तो ऐसे क्वेश्चंस में गलती होने के चांसेस मैक्सिमम। तो हमें क्या करना है, हमें हमारी कैलकुलेशन पे बेहद तरीके से अच्छे से यहां पर ध्यान देना होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन है आज का, question number fifteen. Question number fifteen में दिया है four four six twelve twenty four and question mark. ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो बेहद कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि अगर आप देखोगे तो बच्चा कहेगा sir multiply one multiply one point five multiply two, but यहां देखा तो अगेन मल्टीप्लाई टू हो गया, यानी हमारा लॉजिक फिट नहीं बैठा क्योंकि सीरीज का पैटर्न जो है वो ब्रेक हो गया। तो हम यहां पर क्या करते हैं, इसको यहां से रफ कर देते हैं। तो डियर अगर आप यहां पर इस क्वेश्चन को देखोगे तो ये क्वेश्चन बेहद ही अलग तरीके से सॉल्व किया गया है। अच्छा देखिए डिफरेंस कितना है, जीरो, अगला डिफरेंस कितना है टू, अगला डिफरेंस कितना है सिक्स, अगला डिफरेंस कितना है ट्वेल्व और अगला डिफरेंस हमें पता नहीं। तो ध्यान देने वाली बात क्या है कि आप अगर देखेंगे डिफरेंस में भी डिफरेंस का डिफरेंस कितना है two, next difference four, next difference six, two four six, हम कह सकते हैं नेक्स्ट डिफरेंस एट हो जाएगा। अगर एट हुआ, ट्वेल्व प्लस एट हुआ आपका ट्वेंटी, एंड ट्वेंटी को इसमें ऐड करेंगे तो रिजल्ट हमारा कितना गया forty four. Forty four is the correct answer, यानी last question last option is the correct answer. तो ये एक ऐसा क्वेश्चन था जो धोखा देने वाला क्वेश्चन था और बच्चा केवल यही कहता रह गया कि सर सीरीज गलत आई थी। सीरीज बिल्कुल भी गलत नहीं थी, सीरीज में एक लॉजिक था, वो लॉजिक बच्चा नहीं पकड़ पाया, जिसकी वजह से मैक्सिमम बच्चों ने ये क्वेश्चन गलत किया था। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग डेली बेसिस पे हम लोगों के साथ जुड़े। Thank you very much, और इसी तरह से हमारे साथ क्लासेस लेते रहें। फिर मिलूंगा नेक्स्ट क्लास में इसके सेकंड पार्ट के साथ, जहां पर नंबर सीरीज के बहुत अच्छे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा। तब तक के लिए अलविदा।